जैसे बिना गुठली के आम नहीं होता, बिना कांच के चश्मे नहीं होता, एंड दोस्तों बिना चाय पत्ती के चाय नहीं बनता, बिल्कुल वैसे ही दोस्तों एक्सपायरी के दिन मार्केट उल्टा पुल्टा मूव देके आपका लॉस नहीं करता, ऐसे कभी तो हो ही नहीं सकता। लेकिन दोस्तों आज के दिन भी क्लासी लेवल से प्रॉफिट नहीं निकलता, ऐसे भी कभी हो नहीं सकता, क्योंकि क्लियर कट देख सकते हैं दोस्तों 48,000 से ज्यादा प्रॉफिट एक्सपायरी के दिन, 50,000 से ज्यादा प्रॉफिट, 18,000 से ज्यादा प्रॉफिट। एंड दोस्तों जो मैंने कल के दिन वादा किया था कि यार एक्सपायरी स्पेशल लेवल में अपने फ्री टेलीग्राम चैनल पे देने वाला हूं, बिल्कुल दिया दोस्तों। अगर आपने ज्वाइन नहीं किया तो अभी कभी जाइए, लिंक डिस्क्रिप्शन पे क्लिक करके ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि मैं अपने फ्री टेलीग्राम चैनल पे देखिए दोस्तों 918 पे ही बोल दिया था कि 39,503 यही एक रेजिस्टेंस लेवल है, इसको अगर मार्केट तोड़ा तो डेफिनेटली हम कॉल बाय करेंगे। उसके बाद आप देखिए दोस्तों वीडियो को लाइक बनता है यार, जैसे ही मेरे लेवल को ब्रेक किया 130 पॉइंट का मोमेंटम दिया, जो मैंने कल आप लोगों को बताया था दोस्तों। फ्री वाले टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ज्वाइन टेलीग्राम बोल के लिखा हूं, क्लिक करके ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि फ्री में जो लेवल दिया आप लोग देखिए लोगों ने प्रॉफिट कमा के रखे हैं, 2000 प्रॉफिट, 5000 प्रॉफिट एंड दोस्तों इवन 48,000 तक प्रॉफिट भी कमा के रखे हैं। तो जाइए ज्वाइन कर लीजिए। कल है फ्राइडे, मजा आएगा कल के दिन दोस्तों। आज के दिन मार्केट बहुत अच्छा पोजीशन पे क्लोजिंग दिया है, तो कल के दिन हो क्या सकता है ऑप्शन चेन का एनालिसिस देखने वाले हैं, वो भी अगले हफ्ते यानी कि 25 अगस्त की हम ऑप्शन चेन देखने वाले हैं दोस्तों। यहाँ पे बहुत इंटरेस्टिंग डाटा बन चुका है। पुट राइटर ना दोस्तों डे बाय डे बाहुबली बनते जा रहे हैं भाई, कहां से एनर्जी ड्रिंक पीते हैं इतना भाई, मार्केट को ऊपर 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 लेके जा रहे हैं, तो उनका पिटाई होगा या फिर ये कॉल राइटर का पिटाई करेंगे, ये हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग है, पॉपकॉर्न पकड़ के एंजॉय कीजिए दोस्तों, वीडियो का पूरा देखिए। ज्वाइन नहीं किया है अभी कभी जाइए ज्वाइन कीजिए, बिना टाइम पास किए सीधे चालू करते हैं दोस्तों। पहले देखेंगे प्राइस सेक्शन, उसके बाद हम चले जाएंगे हमारा प्यारा सा ऑप्शन चेन। तो सिंपल सी बात है, बैंक निफ्टी से शुरू करते हैं दोस्तों, ध्यान से देखिए वीडियो, मजा आएगा डेफिनेटली, ठीक है। और हाँ, पॉपकॉर्न पकड़ के तो जरूर आप देखिए। तो सिंपल सी बात है, देखिए कल के दिन हो क्या सकते हैं बैंक निफ्टी में। सिंपल सी बात है दोस्तों, हमें बाय कब करना है। अगर कल के दिन कंडीशन दे देता हूं, गैप अप थोड़ा सा होना चाहिए, 50 60 80 पॉइंट का गैप अप होना चाहिए, और 39,850 ये लेवल के ऊपर अगर बैंक निफ्टी सस्टेन किया, रिटेस्ट किया या फिर इसके ऊपर प्राइस सेक्शन बनने लग गया, तभी जाके दोस्तों हम कॉल बाय करेंगे। 39,850 इस लेवल के पीछे रीजन लॉजिक मैं आपको बता देता हूं। देखिए दोस्तों 39,850 अगर हम पीछे जाके देखें, बहुत डीप रीजन है दोस्तों, सिंपल करके मैं आपको बता देता हूं। 39,850 ये देखिए मैंने क्यों देता हूं, इस लेवल के पीछे रीजन रहता है। डेट क्या है आप देख लीजिए दोस्तों, 3 नवंबर का डेट है दोस्तों, आप देखिए। और यहां पे मार्केट ने एक रेजिस्टेंस क्रिएट किया था, आप लोग ध्यान से देख सकते हैं 39,850। और यहां से आप देखिए मार्केट कितना तेजी से कंटिन्यूअसली गिरता गया, यानी कि दोस्तों यहां पे एक सेलर एक्टिवेट हुए थे, सेलर पार्टी आप बोल सकते हैं एक्टिवेट हुए थे, और यहां से दोस्तों वो सेलर लोग मार्केट को कंटिन्यूअसली नीचे गिरा के लेके चले गए। तो 39,850 एक क्लियर कट रेजिस्टेंस है, इसी रीजन के वजह से तो दोस्तों मैं आपको लेवल दिया हूं, लेवल निकालता हूं ढूंढ ढूंढ आपके लिए, आप क्लियर कट देख सकते हैं। अगर इस रेजिस्टेंस के ऊपर कल के दिन मार्केट टिकता है then definitely हमें अगेन दोस्तों बाइंग का मोमेंटम देखने को मिलेगा। 40,000 तो पक्का टच करेगा, लिख के दे देता हूं, और 40,100 तक भी मार्केट जा सकता है। दूसरा रीजन अगर आप ध्यान से देखेंगे, मार्केट ने एक स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग दिया है। यहां पे आप देखिए दोस्तों मार्केट पूरे दिन उल्टा पुल्टा मूव दिया, और ये जो हमारा रेजिस्टेंस था आप देख सकते हैं बैंक निफ्टी का आज का डे का हाई जो था 39,600 के आसपास। इसको देखिए मार्केट आखिर में क्या क्या ऑलरेडी ब्रेक कर चुका है, ध्यान से देख रहे हैं। ये जो हमारा रेजिस्टेंस था दोस्तों, बैंक nifty क्या क्या इसी रेजिस्टेंस को मार्केट के आखिर में बंद होते होते ऑलरेडी देखिए इसके ऊपर ब्रेक करके स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग दे चुका है, यानी कि पॉसिबिलिटी यहां से ज्यादा बनता है कि ऊपर की तरफ ही मार्केट मूव करें बोल के, ये भी एक साइन हो गया। तो कल के दिन फ्लैट या फिर थोड़ा गैप ओपनिंग होके जो लेवल बताया 39,850 इसके ऊपर गया तो भाई हम बाय करेंगे, रीजन नंबर 1 क्योंकि मार्केट ने एक स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग दिया है, रीजन नंबर 2 की ये अच्छा खासा एक रेजिस्टेंस लेवल है, इसके ऊपर निकलता है तो मार्केट को हम बाय करेंगे, ठीक है। अब ऑप्शन चेन देखेंगे, पुट के बारे में सोचते हैं। देखिए पुट कब बाय करेंगे, कल के दिन दोस्तों पुट अगर बाय करना है 200 पॉइंट का गैप डाउन होना चाहिए, इतना नहीं होता सोचिए मत, सिंपल सी बात है दोस्तों। अगर कल के दिन मार्केट गैप डाउन ओपनिंग हो गया 200 से 300 पॉइंट का और 39,347 इस लेवल के नीचे जाता है तभी जाके आपको क्या करना है, पुट बाय करना है। इसके पीछे रीजन लॉजिक बताता हूं। 39,347 इसके पहले दोस्तों पुट के बारे में सोचिए भी मत, क्लियरली मैं आपको बोल रहा हूं, मार्केट अप ट्रेंड है, पुट बाय करके ये सोचते रहेंगे मार्केट अब गिरेगा अब गिरेगा, इतना चढ़ गया अब गिरेगा, मार्केट ऊपर नहीं जाता रहेगा। तो बहुत सिंपल है दोस्तों, इसके पीछे रीजन बता देता हूं। यहां पे एक ग्रीन कलर का ट्रेंड लाइन ड्रॉ करके रखा हूं, इसी ग्रीन कलर का ट्रेंड लाइन को देखिए दोस्तों, सिंपल सी बात है, मार्केट हमें खुद बोल रहा है कि भाई मेरे लिए तो ये ग्रीन कलर का जो ट्रेंड लाइन है एक सीढ़ी है। जब भी दोस्तों आप देखिए बैंक nifty इसी ग्रीन कलर का ट्रेंड लाइन को टच करता है ऊपर चला जाते हैं, यहां पे टच किया ऊपर गया, यहां पे टच किया ऊपर गया। तो दोस्तों ये सिंपल सी बात है, एक ट्रेंड लाइन है, इसको बैंक nifty सीढ़ी की जैसा सपोर्ट लेके आराम से ऊपर जा रहा है। तो सिंपल सी बात है दोस्तों, अगर समझ लीजिए कल के दिन सीधे मार्केट गैप डाउन खुला 200-300 पॉइंट, तो होगा क्या कि ये जो आप ट्रेंड लाइन देख रहे हैं इसके नीचे ओपन होगा, तो ये क्या होगा, ये जो हमारा ट्रेंड जो फॉलो कर रहा है ना दोस्तों बैंक nifty, आप ध्यान से देख सकते हैं इसी ट्रेंड लाइन के नीचे अगर ओपनिंग होगा तो सिंपल सी बात है इस ट्रेंड लाइन को तोड़ के ओपन होगा, यहाँ यानी कि यहाँ पे क्या होगा, ट्रेंड चेंज हो जाएगा। और 39,347 का लेवल देखिए, इतना इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन है। प्राइस यहाँ पे आप ध्यान से देखिए दोस्तों, प्राइस यहाँ पे टच किया ऊपर गया, फिर नीचे आया, यहाँ पे टच किया ऊपर गया, फिर नीचे आया, आज के दिन यहाँ पे टच किया ऊपर गया, यानी कि सिंपल सी बात है एक बेस बना दिया है। 39,347 लेवल को प्राइस बार बार टच करके ऊपर गया है। तो कल के दिन अगर ट्रेंड लाइन टूटा प्लस ये जो हमारा बेस बना है दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे, अगर ये सपोर्ट के नीचे गया तभी जाके हम पुट बाय करेंगे। बहुत सिंपल, जल्दी से ऑप्शन चेन देख लेते हैं। 39,670 के आसपास हमारा बैंक nifty क्लोजिंग दिया है, 600 पकड़ लेते हैं दोस्तों। अब आ चुके हैं हमारा बैंक nifty का ऑप्शन चेन पे। ये हमारा भैया कॉल राइटर अगले हफ्ते का देख रहा हूं 25 अगस्त से, समझ जाइए नहीं तो फिर घबरा जाएंगे आप। और यहाँ पे आप देखिए दोस्तों, ये हमारा पुट राइटर आ चुके हैं मार्केट को सपोर्ट प्रोवाइड करने के लिए। ये मार्केट को नीचे लेके जाते हैं call writer, put writer market को ऊपर लेके जाते हैं। अगर आप देखेंगे 39,600 के आसपास हमारा बैंक nifty क्लोजिंग दिया है दोस्तों। ऊपर वाले लेवल पे देखते हैं कि भाई कॉल राइटर कहां पे है। अगर आप कॉल राइटर को ध्यान से देखेंगे आप कुछ दिखाई नहीं दे रहे हैं भाई, मैंने I think थोड़ा चश्मा कम हो गया, कॉल राइटर है ही नहीं।
आप ध्यान से देखिए दोस्तों, कॉल राइटर बिल्कुल है ही नहीं। 39,700 पे 3 लाख प्लस कॉल राइटर, ये थोड़ी ना कॉल राइटिंग होता है। 39,800 पे 2 लाख, 39,900 पे ओनली 1 लाख और 40,000 पे आप देखिए 2 लाख। बिल्कुल कॉल राइटर नहीं है भाई, मैं तो 10 चश्मा लगा लिया फिर भी दिखाई नहीं दे रहा है। लेकिन पुट राइटर आप देखिए दोस्तों, पुट राइटर देखिए बाहुबली बन चुके हैं। 39,500 लेवल पे 6,56,000 प्लस पुट राइटर बैठे हैं, यानी कि बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट प्रोवाइड कर चुके हैं। नीचे वाले लेवल पे पुट राइटर है, यानी कि मेरा कहने का मतलब है मार्केट अगर कल ऊपर गया तो डेफिनेटली अगेन ट्रेंड को कंटिन्यू करेगा, क्योंकि हमारा जो पुट राइटर है ये नीचे से सपोर्ट प्रोवाइड कर रहे हैं मार्केट को दोस्तों। लेकिन ऊपर तो कॉल राइटर बिल्कुल दिखाई नहीं दे रहे हैं, ओनली 1 to 2 lakh बैठे हैं, यानी कि कल मार्केट ऊपर जाने की पॉसिबिलिटी अगेन दिखाता है। अब चले जाते हैं हमारा Nifty को दोस्तों कि Nifty में क्या हाल चाल है। Nifty में बहुत सिंपल दोस्तों, कल के दिन कंडीशन बताता हूं। देखिए अगर कल के दिन पहला कदम, कल के दिन अगर market slightly gap down होके 17,964 ये लेवल के ऊपर अगर निकला, आई क्लोज करके कॉल बाय कर लीजिए। इसके ऊपर बस सस्टेन करना चाहिए 17,964 के ऊपर मैं बता रहा हूं। इसके पीछे रीजन बताता हूं, रीजन बहुत सिंपल है। पिछले 2 दिन से अगर आप देखेंगे, यहां पे देखिए एक मार्केट ने रेंज क्रिएट कर दिया, इसी रेंज के अंदर मार्केट घूमता फिर रहे हैं पिछले 2 दिन से। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो 17,964 का अगर आप लेवल देखेंगे दोस्तों, ये कल के दिन का क्या था, हाई था, राइट, ये एक रेजिस्टेंस था। आज के दिन भी अगर आप देखेंगे तो कहीं ना कहीं इसी के आसपास आके हमारा लाइक Nifty रुक गया। तो दोस्तों कहीं ना कहीं ऑलरेडी ये एक रेजिस्टेंस है और इसके आसपास आके Nifty 2 दिन से रुका हुआ है। कल के दिन अगर स्लाइटली गैप डाउन ओपनिंग होकर ऐसे घूम के जैसे ही दोस्तों लेवल को ब्रेकआउट करता है ना, आपको 18,000 का टारगेट तो यूं ही देखने को मिल जाएगा, चुटकी बजाते हैं। और आपको पता है 18,015 अगर ये लेवल टूटा तो सीधा आपको रॉकेट जैसा लैंड करवाएगा 18,089 के आसपास दोस्तों। तो अगर कल के दिन फ्लैट ओपनिंग हुआ, 17,964 टूटा तो डेफिनेटली टारगेट 18,015 और 18,015 अगर टूटा तो टारगेट आपको 18,089 देखने को मिल जाएगा। मुझे पता है 18,015 के पीछे रीजन आप लोग ढूंढ रहे हैं, अभी मैं आपको बताता हूं दोस्तों, बहुत सिंपल रीजन है। यहां पे आप ध्यान से देखिए 18,015 इसके पीछे लेवल के पीछे रीजन ही यही था कि आप देखिए मार्केट ने 18,089 ये तो एक रेजिस्टेंस लेवल है, यहाँ पे देखिए ट्रिपल टॉप बनाया था, मार्केट 3 बार इसी लेवल को रिस्पेक्ट करके नीचे गिरा था, लेकिन गिरते टाइम देखिए यहाँ पे एक बार उठने की कोशिश किया था और यहाँ पे देखिए 18,015 के लेवल पे अगेन यहाँ पे सेलिंग प्रेशर आया था, यानी कि ये रेजिस्टेंस नंबर 2 है और ये रेजिस्टेंस नंबर 1 है दोस्तों। तो यहां से मार्केट गिरा था, इसी रीजन के वजह से दोस्तों मैं बोला कि अगर कल के दिन 18,015 के ऊपर गया तो डेफिनेटली हम बाय करेंगे गैप ओपनिंग होकर। अगर फ्लैट ओपनिंग हुआ तो दो लेवल आपको मैंने दे दिया ऊपर की तरफ। अब हमें सेल कब करना है, सेल के लिए सोचना नहीं है दोस्तों। कल के लिए सेल के लिए हमें अगर Nifty 150 पॉइंट गैप डाउन हुआ, 100 पॉइंट गैप डाउन हुआ और 17,863 इस लेवल के नीचे गया तभी पुट बाय करना है, उससे पहले पुट नहीं बाय करना है। इसके पीछे रीजन क्या है, 17,863 यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखेंगे क्लियर कट एक सपोर्ट है दोस्तों। यहाँ पे आप देखिए जब भी प्राइस इसको टच करता है ऊपर जाता है, यहाँ पे आप देखिए जब भी प्राइस टच किया ऊपर गया, यहाँ पे देखिए आज के दिन जब भी प्राइस टच किया ऊपर गया, यानी कि पूरा एक बेस बन चुका है 17,863। इसके नीचे जब तक नहीं आता हम पुट को बाय नहीं करेंगे, ट्रेंड कहीं ना कहीं अपसाइड की तरफ ही रहेगा। 18,964, 950 पकड़ लेती है, इसके आसपास हमारा nifty क्लोजिंग दिया। अब आ चुके हैं nifty के ऑप्शन चेन पे, ये हमारा कॉल राइटर, ये हमारा पुट राइटर क्रिएट कर चुके हैं, कॉल राइटर रेजिस्टेंस क्रिएट कर चुके हैं, पुट राइटर सपोर्ट। और यहाँ पे देखिए कॉल राइटर का देखिए दोस्तों, यहाँ पे थोड़ा थोड़ा बोल सकते हैं वजूद है, क्योंकि 17,000 आप कहाँ पे हमारा nifty क्लोजिंग दिया है हम देख लेते हैं, 960 के आसपास हमारा nifty ने क्लोजिंग दिया है, राइट। 17,950 पकड़ लेते हैं। इसके ऊपर अगर आप कॉल राइटर देखेंगे दोस्तों तो एक ही प्लेस पे कॉल राइटर बैठे हैं, वो है 18,000। अभी अभी हमने डिस्कस किया कि कल के दिन अगर 18,015, 18,000 टूटा तो सीधा मार्केट फ्लाई करेगा दोस्तों ऊपर की तरफ। क्यों मैं बता रहा हूं, क्योंकि 18,000 के लेवल पे आप देखिए 25 अगस्त के लिए, 25 अगस्त का एक्सपायरी है, आज से ही दोस्तों आज के दिन 26 लाख प्लस कॉल राइटर बैठ गए, बहुत ही ज्यादा कॉल राइटिंग आप बोल सकते हैं दोस्तों, 26 लाख कम नहीं होता, वो भी अगले हफ्ते के एक्सपायरी का आज का बैठे हुए हैं कॉल राइटर। चाहते हैं कि भाई हम थक गए, कॉल राइटर बोल रहे हैं भाई अब मार्केट ऊपर नहीं आना चाहिए, 18,000 से तो मार्केट नीचे गिरना ही चाहिए बोल के। इसीलिए देखिए 26 lakh plus call writer change in OI change दिखा रहे हैं दोस्तों, आज के दिन एड होके गए हैं। और अगर आप ध्यान से देखेंगे पुट राइटर को 17,900 पे आप देखिए 25 लाख प्लस पुट राइटर बैठे हैं दोस्तों, 25 लाख प्लस, यानी कि पुट राइटर कोई कम नहीं है। यहाँ पे देखिए पुट राइटर नीचे वाले लेवल पे 20 लाख प्लस पुट राइटर, यानी कि कॉल राइटर भी कहीं ना कहीं फाइट करने के लिए रेडी है, पुट राइटर कहीं ना कहीं फाइट करने के लिए आप बोल सकते हैं कि भाई तलवार वलवार लेके खड़े हुए हैं। पुट राइटर चाहते हैं कि मार्केट ऊपर जाए बोल के, और मुझे लगता है पुट राइटर नहीं जीतेंगे क्योंकि कॉल राइटर 26 लाख, लेकिन पुट राइटर देखिए 20 लाख 25 लाख, यानी कि थोड़ा ताकतवर नजर आ रहे हैं पुट राइटर। यानी कल के दिन की आप खुला 18,000 पे यहाँ पे 26 लाख प्लस कॉल राइटर फंसेंगे, इसके ऊपर निकला then definitely call buy करेंगे। अगर ये लेवल टूटा तब पुट बाय करेंगे, पुट के बारे में मत सोचिए दोस्तों। ओके, वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। जाइए दोस्तों अभी कभी फ्री वाले टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर लीजिए, अपने मम्मी पापा को बहुत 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 सारा प्यार दीजिए, उनका केयर कीजिए। चलिए दोस्तों मिलते हैं कल के दिन। Thank you so much, take care, bye and see you.